Hello everyone, welcome to nik education. मैं हूं मोहसिना खान। तो कैसे हैं आप लोग? आशा करती हूँ अच्छे होंगे। तो आज मैं आपको बता दूं, आप मेरी हो गए आपकी जो PET की जो बायोलॉजी है, आपको पता है PET का एग्ज़ाम 18 सितंबर को है हमारा। तो उसमें जो आपका साइंस का जो पोर्शन है उसमें मेरा जो बायोलॉजी का जो सब्जेक्ट है, यानी बायोलॉजी जो पार्ट है, वो मैं आपकी जो वीडियो होंगी मैं सारी वीडियो आपके लिए लाऊंगी PET की जो बायोलॉजी है उसके लिए। तो आज हम पढ़ेंगे हमारी जो PET की जो बायोलॉजी है उसके लिए। मैं आपको बताऊंगी आपके कुछ ब्रांचेस रहते हैं, शाखाएं पूछी जाती हैं आपकी, वो हम बात करेंगे आपका। और बायोलॉजी जो टर्म है हमारा वो कहाँ से लिया गया है, उसका अर्थ क्या है, या फिर बायोलॉजी के जो फादर हैं वो कौन है। तो सबसे पहले हम शुरू करेंगे, आपको पता है बायोलॉजी। बायोलॉजी में मैं आपको बता दूं आपके कितने दो ब्रांचेस रहेंगी आपकी, ये भी दो पार्ट में डिवाइड रहता है, तो आपको पता होना चाहिए। बायोलॉजी में जो हम PET के लिए पढ़ेंगे उसमें हम प्लांट प्लांट की जो भी जो भी मॉर्फोलॉजी फिजियोलॉजी होगी वो भी हमें पढ़नी है, और आपकी जो एनिमल आपका होगा यानी कि वो सब हम पढ़ेंगे। जूलॉजी और बॉटनी दोनों हम पढ़ेंगे। तो आपको पता है हमारा कितना जूलॉजी और आपकी कौन सी रहती है बॉटनी। तो हो सकता है एक क्वेश्चन जूलॉजी से आ जाए, एक क्वेश्चन आपका बॉटनी से आ जाए, ठीक है ना। तो अब हम बात करेंगे, सबसे पहले हम शुरू करेंगे, थोड़ा जान लेते हैं हम बायोलॉजी। तो जैसे आपको पता है बायोलॉजी, इसे हम क्या कहते हैं हिंदी में, जीव विज्ञान, ठीक है। और मैं अगर और मैं आपको बता दूं, मैं आपको बहुत ही सरल वे में पढ़ाऊंगी, यानी कि आपके सारे क्वेश्चन भी बन जाए और आपको एक ज्यादा डीप भी ना जाना पड़े। मेरा हिसाब ये है आपका। तो आपको पता है जीव विज्ञान, आप नाम से भी कुछ आपके बायोलॉजी में मैं आपको बता दूं, बहुत से टर्म ऐसे होते हैं आपके कि आप उन्हें नाम से भी डिफाइन कर सकते हैं कि वो क्या कहना चाह रहे हैं आपसे। तो जैसे कि जीव विज्ञान है, आप इसे समझ सकते हैं। जीव मतलब होते हैं आपके जो भी ऑर्गेनिज्म आपके जितने भी आ जाएंगे, उसमें आपका प्लांट भी आ जाएगा, एनिमल भी आ जाएगा, माइक्रो ऑर्गेनिज्म सभी आ जाएंगे। तो आपको पता है जीव विज्ञान में आपके जितने भी ऑर्गेनिज्म हैं, जो भी जीव हैं आपके, और विज्ञान को आपका पता है हम क्या करते हैं विज्ञान में, आप क्या करते हो, स्टडी करते हो, यानी कि उसके बारे में जानना, तो हमारा क्या कहलाएगा, जीव विज्ञान कहलाएगा। अगर मैं बात करूं आपकी जीव विज्ञान की, तो आपको पता है ये आपका जो इंग्लिश शब्द है हमारा बायोलॉजी, ये इससे मिलकर बना है। और मैं आपको बता दूं जो बायोलॉजी शब्द है हमारा वो भी आपका किससे बना है, जो आपका ग्रीक शब्द जो होता है हमारा, ग्रीक शब्द से मिलकर बना है। दो शब्द हैं, आप इसे तोड़ेंगे तो आपके ये दो शब्द रहेगा, ठीक है। तो जैसे हम इसे अलग अलग कर देते हैं तो आपका ये रहेगा, एक तो रहेगा आपका बायोस और एक होगा आपका लोगोस। ध्यान से समझ गया, बायोस का मतलब होता है, आपको मैं बता दूं, बायोस बराबर होता है लाइफ, ठीक है, या फिर जीवन।
और अगर हम बात करेंगे लोगोज की तो इसको बोलते हैं हम स्टडी करना, स्टडी करना, ठीक है, या अध्ययन करना, ये आपका लोगोज का मतलब रहता है। और ये बायोस। तो आप साफ साफ आप कर सकते हैं कि जीव विज्ञान में हम क्या करते हैं, जीवन का अध्ययन करना क्या कहलाता है हमारा, जीव विज्ञान कहलाता है। यानी कि study of life, study of life is called क्या, बायोलॉजी हमारा कहलाती है, ठीक है, लाइफ बायोलॉजी। तो ये आपकी बात होगी जो बायोलॉजी है हमारा वो। अब मैं आपको बता दूं बायोलॉजी जो शब्द है सबसे पहले किसने दिया था, अगर मैं आपको बताना चाहूं जो आपका बायोलॉजी शब्द है, मैं यहाँ लिख देती हूँ, बायोलॉजी जो शब्द है आपका वो दिया था हमारे सबसे पहले वैज्ञानिक थे आपके लैमार्क, लैमार्क तथा एक ट्रेविरेनस आपके वैज्ञानिक थे, ट्रेविरेनस, उन्होंने दिया था 1802 में। आपका जो बायोलॉजी शब्द है उसे किसने दिया था, बायोलॉजी शब्द। आप लोग लिखते चलिए, बायोलॉजी शब्द सबसे पहले किसने दिया थे, जो आपके लैमार्क तथा जो ट्रेविरेनस आपके जो वैज्ञानिक थे उन्होंने 1802 में इस बायोलॉजी शब्द को दिया था। अब हम बात करेंगे, मैंने आपको पहले ही बता दिया, अब हम बात करेंगे जो फादर ऑफ जो बायोलॉजी हैं हमारे, या फिर जूलॉजी के जो फादर हैं, बॉटनी के जो फादर हैं आपके, वो कौन है। तो अगर आप इसे डिफाइन सिंपल लैंग्वेज में लिखना चाहते हैं, इसकी डेफिनेशन लिखना चाहते हैं, तो लाइफ की स्टडी करना हमारा क्या कहलाते हैं। और लाइफ में अगर मैं आपको बता दूं, आपके लाइफ में आपको पता है प्लांट में भी लाइफ है आपका, एनिमल में भी है, माइक्रो ऑर्गेनिज्म है, सभी की लाइफ साइकिल है, आपको पता है। तो लाइफ के अंदर आप कर सकते हो आपके जो प्लांट हो गए, पौधे हो गए, एनिमल हो गए आपके, प्लस आपके जो माइक्रो ऑर्गेनिज्म है हमारे वो भी इसी में आ जाएंगे, माइक्रो ऑर्गेनिज्म, ठीक है, जिन्हें हम क्या बोलते हैं आपके जो सूक्ष्म जैविक पदार्थ, जो सूक्ष्म आपके ऑर्गेनिज्म होते हैं जीवधारी, उन्हें हम बोलते हैं। तो ये हो गई आपकी बात ये। अब मैं आपको बता दूं, मैंने आपको बताया था अभी बायोलॉजी दो आपकी ब्रांचेस में है आपकी, एक जूलॉजी और एक आपकी बॉटनी। तो अगर हम बात करेंगे हमारे father of father of biology या फिर आपको जीव विज्ञान के पिता, जीव विज्ञान के पिता, ठीक है ना, तो वो कौन है आपको पता होना चाहिए, जो आपके अरस्तु हैं वो, ठीक है ना। अगर मैं बात करूं आपके, ये तो आपके बायोलॉजी के हो गए। अगर मैं बात करूं father of father of zoology, यानी कि आपको पता है जूलॉजी मतलब होता है आपको जंतु विज्ञान, जंतु विज्ञान, ठीक है। जंतु विज्ञान की अगर हम बात करें तो क्या होगा आपका, जंतु विज्ञान के भी आपके जो हैं वो कौन है हमारे, अरस्तु। क्वेश्चन बनता है आपका कि जो फादर ऑफ, हो सकता है ये क्वेश्चन पूछ सकते हैं, फादर ऑफ बायोलॉजी कौन है, फादर ऑफ जूलॉजी कौन है आपके। और आपके एक मैं बता दूं, फादर ऑफ बॉटनी की अगर हम बात करेंगे, फादर ऑफ बॉटनी, तो मैं आपको बता दूं, ये आपके वैज्ञानिक हैं हमारे थियोफ्रेस्टस, उन्हें हम कहते हैं फादर ऑफ बॉटनी, थियोफ्रेस्टस। ठीक है, ऐसे ही अगर आप, हमने प्लांट भी पढ़ रहे हैं, हम एनिमल भी पढ़ रहे हैं, और फादर ऑफ माइक्रो ऑर्गेनिज्म की अगर, या फिर फादर ऑफ माइक्रोबायोलॉजी की अगर हम बात करें, फादर ऑफ माइक्रोबायोलॉजी यानी कि सूक्ष्म जैविकी के जो फादर हैं उनकी अगर हम बात करें तो आपके जो लुईस पाश्चर हैं, लुई पाश्चर, वो हैं आपके कौन है, फादर ऑफ माइक्रो ऑर्गेनिज्म। तो ये तो बात हो गई आपकी, ये हमारी बात होगी जो हमने नॉर्मल एक पढ़ा आपको। अब हम बताएंगे आपको जो सेल्स हैं हमारी, आपको पता है, अब हम सेल्स की बात, बात करेंगे, या आप जल्दी से लिख लीजिए। आपको पता है हमारा जो शरीर है वो किन से मिलकर बना है? आपको पता है हमारा जो शरीर है, शरीर की सबसे छोटी जो यूनिट है आपकी वो कौन है हमारा? जैसे अगर मैं बात करूं, सबसे छोटा आपका जो जीव था हमारा, सबसे पहले या जो जीव डेवलप हुए थे, सबसे पहले जो आए थे, वो बिल्कुल आपके मैं कहूँ माइक्रो जो ऑर्गेनिज्म है या माइक्रो मॉलिक्यूल से मिलके बने थे, बहुत ही छोटे पार्टिकल थे। फिर वो क्या हुआ, उन्होंने आपस में मिलके बनाए आपके एटम, ठीक है। एटम से आपके क्या हुआ, सॉरी हाँ, एलिमेंट बनाए। फिर क्या हुआ आपका, उन्होंने आपस में मिलके थोड़े से आपके क्या बनाए, सेल्स बनाए। सेल्स ने आपस में मिलके आपके जो टिश्यू होते हैं वो बनाए। टिश्यू ने आपके मिलके आपके जो ऑर्गन, हमारे जो टिश्यू होते हैं, सेल्स बॉडी जो ऑर्गन होते हैं उनका फॉर्मेशन किया, ठीक है। फिर ऐसे वो क्या, मैं आपको क्या बताना चाह रही हूँ, मैं आपको ये बताना चाह रही हूँ, सबसे पहले जो आपके आए थे वो बिल्कुल माइक्रो ऑर्गेनिज्म थे, बिल्कुल सूक्ष्म, यानी ना ही उनमें कोई बहुत ज्यादा डेवलप नहीं थे, बिल्कुल वेल डेवलप नहीं थे। जैसे कि आपको मैं बता दूं, पहले तो हम कोशिका के बारे में जाएंगे। आपको पता है हमारे शरीर की जो संरचनात्मक और जो क्रियात्मक इकाई है वो कौन है हमारी, सेल्स, कोशिका है आपका। यानी कि शरीर की क्रियात्मक व संरचनात्मक यानी कि स्ट्रक्चरल और फंक्शनल यूनिट कौन है आपकी, कोशिका इकाई कौन है, कोशिका है। यानी कि बॉडी की आपकी जो स्ट्रक्चरल एंड फंक्शन यूनिट जो है हमारी वो कौन होती है, सेल, ठीक है, कोशिका। यहां लिख लीजिए आप कोशिका। तो मैं अगर बात करूं आपकी जो सेल्स है, सबसे पहले सेल्स को किसने देखा था, सेल्स को सबसे पहले किसने देखा था, तो मैं आपको बता दूं सबसे पहले जो वैज्ञानिक थे या सबसे पहली जो कोशिका की खोज, मृत कोशिका की, डेड सेल्स की जो खोज थी आपके, वो कौन थे हमारे, वो हमारे थे रॉबर्ट हुक। रॉबर्ट हुक वैज्ञानिक थे आपके, रॉबर्ट हुक। उन्होंने कॉर्क की जो लकड़ी होती है, कॉर्क की लकड़ी में देखी थी, उसमें आपकी मधुमक्खी के छत्ते के आकार की कुछ संरचनाएं पाई जा रही थी, उन्हें उन्होंने नाम दिया था आपका कोशा नाम दिया था रॉबर्ट, लेकिन वो मृत थी, मृत कोशिकाएं थी। अगर पूछा जाता है डेड कोश यानी डेड सेल्स की सबसे पहले खोज किसने की थी, तो आपकी रॉबर्ट हुक ने, ठीक है। लेकिन अगर मैं बात करूं जो जीवित आपकी कोशिका की खोज है, यानी कि जीवित कोशिका की खोज, लिविंग सेल्स की जो खोज थी हमारी, वो आपके वैज्ञानिक थे ल्यूवेन हॉक। ल्यूवेन हॉक, उन्होंने जीवित कोशिका की खोज थी। ध्यान रखिएगा इस बात को, क्वेश्चन पूछा जाता है। सबसे पहली जो खोज थी अगर होता है मृत कोशिका की तो, तो वो आपके रॉबर्ट हुक रहेंगे, लेकिन अगर जीवित कोशिका की पूछी जाएगी तो वो आपके ल्यूवेन हॉक रहेंगे। एक क्वेश्चन बनता है आपका, जो कोशिकावाद का जो सिद्धांत है आपका, श्वान और स्लाइडेन आपके वैज्ञानिक थे, उन्होंने कौन सा दिया था सिद्धांत? सेल थ्योरी पूछी जाती है आपकी, सेल थ्योरी किसने प्रतिपादित की थी, या फिर जिसे हम बोलते हैं कोशिकावाद, क्या बोलते हैं, कोशिका, कोशिकावाद का सिद्धांत किसने दिया था, कोशिकावाद का सिद्धांत। तो इसे हम बताएंगे आपके जो श्लाइन और जो श्वान और जो स्लाइडेन वैज्ञानिक थे आपके, श्वान व स्लाइडेन, स्लाइडेन जो वैज्ञानिक थे, उन्होंने आपका क्या कोशिकावाद की जो थ्योरी थी आपकी, कोशिकावाद का जो सिद्धांत था वो आपका श्वान और जो स्लाइडेन वैज्ञानिक थे उन्होंने दिया था। तो ये आपकी बात होगी सेल्स की। कुछ हम अभी और जानेंगे आपका, लिख लीजिए आप इसे फटाफट, स्क्रीनशॉट लीजिए आप इसकी जल्दी से। और सेल्स में आपको पता होना चाहिए सेल्स में क्या होती है, सेल्फ रिप्रोडक्शन की क्षमता होती है। मैं आपको बताना चाहूँ कि क्या होता है, ये आपकी जो सेल्स होती है वो खुदा मतलब स्वतः से ही क्या कर सकती है, रिप्रोडक्शन कर सकती है, जनन कर सकती है। तो ये बात होगी आपकी कोशिका की। अब हम कोशिका के बारे में कुछ क्वेश्चन पूछे जाते हैं, मैं आपको बताऊंगी। जितने मैं आपको वन लीनियर फॉर्म यानी कि एक आंसर मैं आपको मैं बताऊंगी आपका, जिससे आपके सारे मैं पूरी कोशिश करूंगी सारे क्वेश्चन आपके करवा सकूं, ठीक है। अब हम बात करेंगे, आपकी पूछी जाती है कि आपकी जो सबसे बड़ी जो कोशिका कौन सी है, हमारी सबसे छोटी कोशिका कौन सी है, ह्यूमन में सबसे बड़ी कौन सी है, या फिर सबसे छोटी कौन सी है, आपका मानव शरीर की सबसे लंबी कौन सी है आपकी, तो वो हम क्वेश्चन जानेंगे। आपके डायरेक्ट क्वेश्चन पूछे जाते हैं, आपके डायरेक्ट क्वेश्चन पूछे जाते हैं। तो देखिए, सबसे अगर मैं पहली बात करूं आपका जो शरीर की जो अगर मैं बात करूं, यानी कि सबसे बड़ी जो कोशिका कौन सी है, सबसे बड़ी कोशिका किसकी है, कोशिका का नाम, ठीक है, ये तो सबसे बड़ी हो गई। दूसरा होता है सबसे छोटी किसकी है, सबसे छोटी। और थर्ड है आपका मानव शरीर की सबसे छोटी कौन सी है, मानव शरीर की सबसे छोटी और मानव शरीर की सबसे बड़ी, मानव शरीर की सबसे बड़ी, सबसे बड़ी, ठीक है। और एक क्वेश्चन और रहता है कि शरीर की सबसे बड़ी लंबी, शरीर की सबसे लंबी जो आपकी सेल्स है वो कौन सी है? सबसे बड़ी, सॉरी लंबी लिखिए यहाँ पे, लंबी कोशिका। ये सारे क्वेश्चन आते हैं, आप इन्हें जल्दी से लिख लीजिएगा। हमारा अगर मैं बात करूं आपकी जो सबसे बड़ी जो कोशिका है हमारी, उसकी अगर मैं बात करूं तो आपको पता है सबसे बड़ी जो आपकी कोशिका है वो आपकी जो शुतुरमुर्ग है उसके अंडे की है, शुतुरमुर्ग के अंडे की सबसे बड़ी भी है और आपकी, और ये क्या है सबसे भारी भी है। सबसे छोटी अगर मैं कहूं तो आपका जो माइकोप्लाज्मा होता है, माइकोप्लाज्मा ये बैक्टीरिया है आपका, माइकोप्लाज्मा उसकी रहती है। मानव शरीर की सबसे छोटी अगर हम मतलब ह्यूमन बॉडी की बात कर रहे हैं, सबसे छोटी अगर तो आपका जो मेल में जो स्पर्म बनते हैं, स्पर्म की जो शुक्राणु की जो कोशिका होती है, शुक्राणु की सेल्स, ठीक है। और अगर मानव शरीर की सबसे बड़ी हम बात करें तो आपका फीमेल में आपको पता है, फीमेल में ओवम बनता है, अंडाणु, या फिर इसे हम एग सेल्स कहते हैं आपका, एग सेल्स, ये इसकी सबसे छोटी है। शरीर की सबसे लंबी अगर हम बात करें तो आपकी जो न्यूरॉन, यानी कि न्यूरॉन जो सेल्स होती हैं हमारी, तंत्रिका जो कोशिकाएं होती हैं वो आपकी क्या होती हैं, वो सबसे लंबी रहती हैं, तंत्रिका कोशिकाएं। ये आपकी बात हो गई। मैंने आपको बताया कुछ इंपॉर्टेंट क्वेश्चन पूछे जाते हैं बहुत ही, तो आप जल्दी से इसे लिख लीजिएगा। अब हम बात करेंगे हमारा जो सबसे पहले जो जो सेल्स थी हमारी वो कौन सी थी। अब हम बात करेंगे तो मैं आपको बता दूं सबसे पहले आपकी जो कोशिका थी वो आपकी दो तरीके से थी। कितने प्रकार की? दो प्रकार की। पहली अगर हम बात करें प्रोकैरियोटिक, आप सभी ने पढ़ा होगा प्रोकैरियोटिक सेल्स, प्रोकैरियोटिक कोशिका, और आपकी दूसरी कौन सी थी? यूकैरियोटिक कोशिका, यूकैरियोटिक कोशिका।
अगर मैं आपको बता दूं प्रोकैरियोटिक, इसे आप लिखिए इंग्लिश में प्रोकैरियोटिक। अगर हम बात करें आपकी जो प्रो, प्रो का मतलब ही होता है प्रिमिटिव, यानी कि जिसे हम कहते हैं अल्प विकसित या पहले वाला, पहले जो थी अल्प विकसित, ठीक है, ये तो होगी आपके अल्प विकसित। और कैरियन की अगर बात करोगे आप, कैरियन का मतलब होता है आपका न्यूक्लियस। तो आप समझ रहे होगे, डिफाइन कर सकते हैं आप इसे कि जिसमें जो न्यूक्लियस था आपका वो अल्प विकसित था, बहुत ही कम विकसित था। और मैं इसमें बता दूं आपका जो प्रोकैरियोटिक जो सेल्स रहती हैं उनमें आपके जो कोशिकांग थे आपके, आप जब हम सेल्स पढ़ेंगे तो मैं आपको सारे जो सेल्स जो ऑर्गेनेल्स हैं वो हम बात करेंगे आपके, उनमें वो डेवलप नहीं थे, उनका अभाव था, थे ही नहीं, ठीक है। और अगर यूकैरियोटिक की अगर हम बात करें तो इसे अगर आप लिखोगे यूकैरियोटिक सेल्स, तो यूकैरियोटिक का यू का मतलब ही होता है आपका, यू बराबर होता है वेल डेवलप, डेवलप, ठीक है। तो आप समझ सकते हैं। और कैरियन का मैंने अभी आपको बताया क्या होता है, न्यूक्लियस। तो आप इसे इसी इसे डिफाइन कर सकते हैं आप। यूकैरियोटिक मतलब होता है वेल डेवलप, वेल डेवलप, और कैरियन का मतलब होता है न्यूक्लियस, यानी कि यूकैरियोटिक कोशिकाएं वो कोशिकाएं होती हैं आपकी जिसमें वेल डेवलप न्यूक्लियस पाया जाएगा, जो आपके सेल्स जो ऑर्गेनेल्स हैं वो आपके पाए जाएंगे। अगर मैं इसमें उदाहरण बताना चाहूँ आपको तो आपके जो बैक्टीरिया वगैरह हो गई, आपकी ब्लू ग्रीन एल्गी यानी कि नीली हरी शैवाल हो गई आपकी, लिखिए आप जीवाणु, जीवाणु आपके, और नीली हरी शैवाल जिन्हें हम ब्लू ग्रीन एल्गी कहते हैं, साइनोबैक्टीरिया कहते हैं, साइनो और मिक्सोफाइसी भी बोलते हैं, नीली हरी शैवाल, ठीक है। और अगर यूकैरियोटिक में आप अगर एग्जांपल लेना चाहेंगे उदाहरण, तो मैं बता दूं आपको जो आपके हायर प्लांट हैं, हायर एनिमल हैं, आपके फंजाई है आपकी, जैसे हायर प्लांट, ठीक है, हायर एलिमेंट एनिमल, यानी कि जो उच्च, यानी कि जो बहुत ज्यादा डेवलप जो आपके होंगे, उच्च प्रकार की जो प्रजातियां होंगी, एनिमल हो गए आपके, पौधे हो गए, वो सब किसमें आएंगे, जो आपकी यूकैरियोटिक जो सेल्स होती हैं उनमें। तो ये आपको मैंने प्रोकैरियोटिक और आपका जो यूकैरियोटिक कोशिका थी वो मैंने आपको एक्सप्लेन किया। अब हम बात करेंगे हमारा नेक्स्ट जो रहेगा हमारा, अब हम सेल्स, पहले हम कोशिका को पढ़ेंगे आपको, जो जंतु कोशिका है हमारी और जो प्लांट जो हमारी एनिमल कोशिका है वो। अगर हम किसी एक का भी आप फिगर बना लेते हो तो मैं आपको थोड़ा सा समझाऊंगी, आप थोड़ा सा मैं आपको समझाना चाहूंगी आपका।
मैं आपको सिर्फ लोकेशन की बताना चाह रही हूँ आपकी जो, ठीक है। यहाँ पे रहेगा आपका जो रहेगा न्यूक्लियस हमारा, ठीक है, ये, और इसके अंदर रहते हैं आपके ऐसे करके ऐसे और स्ट्रक्चर बने रहते हैं हमारे। बहुत ही मैं थोड़ा रफली आपको समझाऊंगी बस, ठीक है। यहाँ पे आपकी रहती है वैक्यूल्स, कुछ आपके पड़े रहते हैं आपके ये, और आपकी रहेंगे हमारी, ये तो आपके वो हो गए, और आपका जो रहता है हमारा हरित लवक, ये आपके कुछ पड़े हैं। मैं आपको सिर्फ समझाने की कोशिश करूंगी आपकी। और क्या रहता है आपका, इसमें लगे रहेंगे आपके जो राइबोसोम होते हैं हमारे वो, और कुछ आपकी गोल्जी बॉडी भी पड़ी रहती है। कहाँ बनाऊं मैं इसको, बहुत खास तो नहीं बना होगा, कोई बात नहीं, आप बस समझिए, थोड़ा सा समझना है हमें आपका जो डायग्राम है हमारा वो, ठीक है। तो मैं आपको बता दूं सबसे पहले क्या होता है जंतु और आपकी जो जंतु कोशिका होती है वो मैं आपको एक बार से बताऊंगी, फिर से रफ करूंगी। आपको पता है जो ये आपका एक, आपकी एक सेल है आपकी वेल डेवलप्ड सेल्स, ठीक है, और इसमें आपके कुछ, मैं सिर्फ आपको ये आपका रहता है सबसे बाहर जंतु कोशिका, और जो आपकी एनिमल जो सेल्स है आपके जंतु और आप सॉरी एनिमल सेल्स और आपकी जो प्लांट सेल्स है उसमें मेन डिफरेंट रहता है। जो प्लांट सेल होती है उसमें आपकी जो कोशिका भित्ति होती है, सेल वॉल जो होती है वो आपकी प्रेजेंट रहती है हमारी। अगर मैं बात करूं जो आपकी एनिमल सेल है उसमें क्या होता है, उसमें आपकी जो कोशिका भित्ति है वो एब्सेंट होती है, सिर्फ सेल मेम्ब्रेन पाई जाती है। जो आपकी कोशिका भित्ति की तो अंदर, अंदर जो पतली सी मेम्ब्रेन होती है वो आपका एनिमल सेल में पाई जाएगी, लेकिन कोशिका भित्ति कैसी रहती है, एब्सेंट रहती है। तो मैं अगर आपको बताना चाहूँ ये आपकी होगी सेल वॉल, ठीक है, यानी कि जिसे हम क्या कहेंगे कोशिका भित्ति। इसके अंदर अगर हम बात करेंगे ये आपकी सेल मेम्ब्रेन यानी कि कोशिका झिल्ली से कहते हो। ये आपके रहे हरित लवक जिन्हें हम क्या कहते हैं प्लास्ट, प्लास्टिड। ये आपका रहा न्यूक्लियस, इसे हम कहते हैं केंद्रक। अभी हम सब इंग्लिश हिंदी दोनों में पढ़ेंगे। ये आपके है वैक्यूल, वैक्यूल, ठीक है, ये है आपके, ये तो मैंने आपको ये आपका क्या है, ये ये आपका माइटोकॉन्ड्रिया, जिसे हम बोलते हैं माइटोकॉन्ड्रिया, ठीक है। और क्या है आपका, ये गोल्जी बॉडी होगी, जैसे गोल्जी बॉडी, ये जैसे गोल्जी कॉय कहते हैं हम, ठीक है। और यहाँ पे रहता है आपका एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम, जिसे हम शॉर्ट में लिख दे रहे हैं अभी ई आर, जिसका फुल फॉर्म होता है एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम। और इसमें जो आपको दो तरीके से होगी, अभी हम सब पढ़ेंगे हमारा। इसमें जो दानेदार जो स्ट्रक्चर देख रहे हो आप छोटे छोटे, इन्हें हम बोलते हैं राइबोसोम, राइबोसोम, ठीक है। तो ये सब, और इसके अंदर आपका पाया जाता है जो आपका कोशिका द्रव होता है वो पाया जाता है हमारा। और इसके अंदर आपको अभी हम सब पढ़ेंगे धीरे धीरे करके। तो ये आपका हो गया क्या, ये मैंने आपको कुछ ऑर्गेनेल बताए जिनके बारे में अभी थोड़ा थोड़ा हमें सबको जानना है। तो अब हम बात करेंगे सबसे पहले जो आपकी कोशिका में जो कोशिकांग अंग होंगे वो हम बात करेंगे। अब हम इसे हटा देते हैं। अब हम बात करेंगे एक एक करके आपकी जो, तो कोशिका अंग की अगर मैं बात करूं, कोशिका के अंदर पाए जाने वाले जो ऑर्गेनल होते हैं, अंग होते हैं, वो क्या कहलाते हैं, कोशिका अंग कहते हैं। कोशिका के अंदर पाए जाने वाले आपके अंग क्या कहलाते हैं, कोशिका अंग पाए जाने वाले अंग, जिन्हें हम क्या कहते हैं, कोशिकांग जिन्हें कहते हो आप, क्या कहते हो, कोशिकांग, कोशिका के अंग, उसका फुल ये रहा। अब हम बात करेंगे सबसे पहले अगर हम पढ़ेंगे तो ये मैंने आपको बताया है सिर्फ। अब हम बात करेंगे सबसे पहला अगर हम उठाते हैं हमारा, तो क्या रहता है आपका, सबसे पहली जो रहती है हमारी, उसे हम बोलते हैं सेल वॉल। सेल वॉल जिसे हम कहते हैं कोशिका भित्ति। साथ साथ लिखिए चलिए आप, कोशिका भित्ति। और मैंने आपको बताया था अभी ये किसमें पाई जाती है, प्लांट में पाई जाती है। आपको पता है एनिमल में एब्सेंट रहती है। अगर मैं बात करूं प्लांट में आपकी जो सेल वॉल है किसकी बनी रहती है, तो आपकी बताएं सेलुलोज आपका जो रहता है हमारा कार्बोहाइड्रेट, बहुत आपका कॉम्प्लेक्स टाइप का जो है हमारा सेलुलोज जो आपका होता है उसकी बनी होती है हमारी, ठीक है। और ये क्या करती है, ये आपका शेप देती है, आपकी जो कोशिका होती है कोशिका को आकार प्रदान करती है, कोशिका को आकार कौन देती है, आपकी जो कोशिका भित्ति होती है वो। तो ये तो बात होगी सेल वॉल की। अब हम बात करेंगे दूसरी आपकी जो होती है सेल मेम्ब्रेन। सेल मेम्ब्रेन अभी हमने आपको बताया था जो आपके एनिमल होती हैं उनमें आपकी सिर्फ कोशिका जो झिल्ली होती है वो पाई जाती है, कोशिका झिल्ली।
ठीक है, अगर हम इसकी बात करेंगे आपकी, पहले तो यहाँ लिख ले प्लांट में पाई जाती है आपकी, और यहाँ पे लिखिए एनिमल में, एनिमल सेल में अब्सेंट। सेल मेम्ब्रेन की अगर हम बात करेंगे तो मैं आपको बता दूं ये आपकी सेमी परमिएबल रहती है, अर्ध पारगम झिल्ली रहती है आपकी। पूछा जाता है कि आपका जो सेल, जो एनिमल सेल है यानी फिर या फिर कोशिका जो आपकी पादप जो सेल है उसमें आपकी जो सेल मेम्ब्रेन होती है वो कैसी होती है, परमिएबल होती है आपकी, सेमी परमिएबल होती है या फिर क्या होता है आपका, तो ये होती है आपकी सेमी परमिएबल, जिसे हम बोलते हैं अर्ध पारगम झिल्ली। ठीक है, अर्ध पारगम झिल्ली। और क्या होता है, ये कोशिका क्या करती है आपका, तो ये आपके जो कोशिका में सेल्स में जितनी भी चीजों का आदान प्रदान है उसे देखना है कौन सा अच्छी चीज है कौन सी बुरी है, उन सब का आ जाना और रोकना वो सब क्या है कोशिका की झिल्ली के द्वारा ही होगा आपका। तो ये चीज थी आपकी सेल मेम्ब्रेन के बारे में। अब हम दूसरा पढ़ेंगे हमारा, अब हम बात करेंगे नेक्स्ट जो आपका ऑर्गेनेल रहेगा वो। अब हम बात करेंगे जैसे कि आपका जो तीसरा है हमारा वो, जैसे आप माइटोकॉन्ड्रिया ले लीजिए, माइटोकॉन्ड्रिया, माइटोकॉन्ड्रिया। अगर मैं बता दूं आपका इसकी जो खोज थी वो तो अल्टमैन ने की थी, लेकिन इसका जो नामकरण किया था वो बेंडा ने किया था। तो लिख लीजिए आप, खोज थी हमारी वो किसने की थी और नामकरण यानी नाम जिसने दिया था, ठीक है। खोज आपकी तो जो तो आपके जो अल्टमैन थे हमारे, अल्टमैन उन्होंने दिया था, और नामकरण जो किया था आपके जो बेंडा थे हमारे, बेंडा जो वैज्ञानिक थे उन्होंने दिया था। माइटोकॉन्ड्रिया को आपको पता है बहुत ही इंपॉर्टेंट रहता है, क्योंकि आपको पता है माइटोकॉन्ड्रिया में क्या होता है। माइटोकॉन्ड्रिया में जो आपके पदार्थ होते हैं सेल के अंदर, जो आपके पदार्थ आपने जो खाना खाया उसका ऑक्सीडेशन करके, ऑक्सीकरण करके आपका क्या करते हैं, एनर्जी के रूप में उसे चेंज कर देते हैं। यानी कि एनर्जी का जो प्रोडक्शन होता है, प्रोडक्शन हाउस किसे कहते हैं हमारा जो माइटोकॉन्ड्रिया होता है वो। अगर इसे क्वेश्चन पूछा जाता है आपका जो पावर हाउस है, कोशिका का पावर हाउस किसे कहते हैं हमारा, इसको बोलते हैं आपका, यानी कि तो लिख लीजिए आप power house of cells, power house of cell इसी को बोलते हैं कोश माइटोकॉन्ड्रिया का, ठीक है। और क्या बोलते हैं आपको, पावर हाउस ऑफ सेल्स हो गया आपका।
और भी बोलते हैं रेस्पिरेटरी जो साइट होती है आपकी, आपको पता है आपका जो रेस्पिरेशन साइट होती है आपकी, वो किसमें होती है? आपके जो माइटोकॉन्ड्रिया होती है वो। तो यानी कि रेस्पिरेटरी साइज साइट किसे कहते हैं? रेस्पिरेटरी साइट ऑफ सेल्स, यानी कि कोशिका में जो रेस्पिरेटरी जो स्थल होता है, कोशिका में, कोशिका में श्वसन जो स्थल होता है, श्वसन स्थल वो किसे बोलते हैं आपको पता होना चाहिए, आपका जो माइटोकॉन्ड्रिया रहता है वो। मैंने आपको बताया अल्टमैन ने इसकी खोज की थी और नामकरण किसने किया था, जो आपके बेंडा थे हमारे वो। और मैंने आपको बताया इसमें क्या होता है, इसमें एनर्जी का प्रोडक्ट वो होता है आपका, प्रोडक्शन होता है, उत्पादन होता है आपका। और तो इसीलिए इसको हम लोग क्या बोलते हैं, production power house of cells भी बोलते हैं, प्रोडक्शन हाउस ऑफ सेल्स भी बोलते हैं, हमारा रेस्पिरेटरी साइट ऑफ सेल्स भी बोलते हैं हमारी। तो ये अगर मैं आपको बता दूं, आपके जो माइटोकॉन्ड्रिया रहती है वो उसकी दो, दो झिल्ली वाला बना होता है आपका, ऐसे करके ये आपके ऐसे स्ट्रक्चर रहते हैं, इनमें कुछ स्ट्रक्चर पाए जाते हैं, क्रेव्स वगैरह कहते हैं उन्हें हम, ऐसे करके। और सबसे पहली वाली जो बाहरी झिल्ली होगी और अंदर वाली आपकी आंतरिक झिल्ली होगी, और इसके अंदर मैट्रिक्स भरा रहेगा, और इनको हम जो फिंगर लाइक स्ट्रक्चर बोलते हैं उन्हें हम आगे पढ़ेंगे। तो ये आपकी दो संरचना होती है, बाहरी झिल्ली और आंतरिक झिल्ली होती है। तो ये हो गया आपका माइटोकॉन्ड्रिया जो हो गया वो। नेक्स्ट अगर हम बात करेंगे हमारा माइटोकॉन्ड्रिया के बाद अगर हम बात करते हैं, आपको बताना चाहूंगी, नेक्स्ट अगर हम बात करेंगे, अभी आपका ये कौन सा तीसरा था, अब आप लिखिए, जैसे आप कोई भी लिख लीजिए, हम लोग जैसे लिख सकते हैं हरित लवक, नहीं पहले हम थोड़े दूर से पढ़ेंगे। जैसे आपका हो गया तारक काय, तारक काय जिसे हम क्या कहते हैं, सेंट्रोसोम। क्वेश्चन पूछा जाता है जो प्लांट होते हैं उनमें आपका सेंट्रोसोम पाया जाता है या नहीं, क्वेश्चन पूछा जाता है आपका जो सेंट्रोसोम होता है वो पाया जाता है या नहीं। तो मैं आपको बता दूं प्लांट सेल में कैसा रहता है ये, प्लांट सेल में नहीं पाया जाता, नहीं पाया जाता है, ध्यान रखिएगा इस बात का। और मैं आपको बता दूं तारककाय का काम क्या होता है, कोशिका जब हम डिवीजन पढ़ेंगे, सेल्स डिवीजन पढ़ेंगे, कोशिका विभाजन में जो आपके पोल बनते हैं, आपका अदर साइड अपोजिट साइड जो आपके पोल बनते हैं उनका फॉर्मेशन कौन करता है, कोशिका विभाजन में आपका ध्रुवों का निर्माण करना तारककाय का होता है। कोशिका विभाजन में ध्रुवों का निर्माण ये हमारा किसके द्वारा होता है? जो आपका सेंट्रोसोम होता है उसके द्वारा आपका होता है ध्रुवों का निर्माण। और इसकी जो खोज थी मैं आपको बता दूं, आपके जो वैज्ञानिक थे हमारे टी बोवेरी, टी बोवेरी वैज्ञानिक थे, उन्होंने इसे खोजा था। तो ये बात होगी आपकी तारक काय की। और मैंने आपको बताया मेन क्वेश्चन है, प्लांट सेल में नहीं पाया जाता है, एनिमल सेल में पाया जाता है, लेकिन कुछ प्लांट, कुछ एक्सेप्शन भी हैं आपके, कुछ एल्गी होगी, फंजाई होगी, उनमें सेंट्रोसोम पाया जाता है आपका। तो ये तो हो गया आपका तारक काय की बात। अब हम नेक्स्ट बात करेंगे आपका जो लाइसोसोम हो गया, लयन काय जिसे बोलते हैं हम हमारा। नेक्स्ट होता है आपका लाइसोसोम, लयन काय जिसे हम कहते हैं, लयन काय, लाइसोसोम। अगर मैं लाइसोसोम की बात करूं तो क्या होता है आपका, इसमें कुछ आपके हाइड्रोलिटिक एंजाइम पाए जाते हैं, 24 आपके कुछ आपके एंजाइम होते हैं। लयन काय जो होते हैं हमारे लाइसोसोम में 24 तरीके के एंजाइम पाए जाते हैं हमारे। और क्या होता है आपका, इसकी जो खोज थी हमारी वो थे हमारे वैज्ञानिक आपके डी डुबे। कौन से थे आपके? डी डुबे। डी डुबे जो वैज्ञानिक थे उन्होंने इसकी खोज की थी। और मैं आपको बता दूं इसमें आपके जो एंजाइम होते हैं 24 प्रकार के हाइड्रोलिटिक एंजाइम पाए जाते हैं, कुछ आपके एंजाइम पाए जाते हैं, जल अपघटनीय जिन्हें एंजाइम कहते हो, एंजाइम पाए जाते हैं, ठीक है, हाइड्रोलिटिक एंजाइम पाए जाते हैं, आप लिखिएगा इसे पूरे। और क्या होता है मैं आपको बता दूं, इसे सुसाइडल बैग भी बोलते हो आप, अभी मैं बताऊंगी क्यों बोलते हैं हम इसे, इसे सुसाइडल बैग भी बोलते हैं, आत्मघात थैली, थैली, ठीक है। आत्मघात थैली क्यों बोलते हैं इसे, अगर मैं आपको बताना चाहूं आत्मघात इससे थैली क्यों बोलते हैं हमारा, तो क्या होगा, इसको क्या कहते हैं मैं आपको बता दूं, सुसाइडल बैग इसे इसलिए बोलते हैं, आपको पता है इसमें क्या है, आपके जो हाइड्रोलिटिक एंजाइम है वो पाए जाते हैं। हाइड्रोलिटिक एंजाइम का काम क्या होता है आपका, जो आपके बैक्टीरिया वगैरह होते हैं उनको आपका क्या करना होता है, मारना होता है, या फिर जो बाहरी आपका कुछ पदार्थ आ जाता है कोशिका में तो उसे भक्षण करना होता है। तो इसीलिए इसमें क्या होते हैं, इसमें आपके एंजाइम पाए जाते हैं। कभी कभी क्या होता है, ये जो कोशिका होती है या जो लाइसोसोम होता है, ये कोशिका के अंदर यानी कि अपनी जगह से कोशिका के अंदर और चला जाता है, यानी कोशिका अपनी सेल अपनी जगह से निकल के बाहर जो और आपके जो कोशिका अंग होते हैं उनके पास पहुंच जाता है। तो इससे क्या होता है, आपका जो बॉडी में आपकी एक्स्ट्रा प्रोटीन हो गई, आरएनए हो गए, डीएनए हो गए, ये सब आपके पाए जाते हैं। तो वो क्या करते हैं, वो उनका अपघटन शुरू हो जाता है, यानी कि वो मरना शुरू कर जाते हैं। इसीलिए हम इसे क्या बोलते हैं, सुसाइडल बैग भी बोलते हैं।
ये क्वेश्चन आपका पूछा जाता है कि सुसाइडल बैग किसे कहते हैं, तो ये आपकी क्या हो गई, लयन काय जो होती है हमारी आत्मघात जो थैली होती है वो। अब हम नेक्स्ट अगर बात करेंगे हमारा जो रहेगा उसे हम बोलते हैं गोल्जी कॉय। गोल्जी कॉय जिसे हम क्या बोलते हैं, गोल्जी बॉडी। गोल्जी बॉडी इसकी जो खोज थी आपकी, वैज्ञानिक थे हमारे कैमिलो गोल्जी, उन्हीं के नाम से इसकी जो नामकरण है वो भी कैमिलो गोल्जी, उन्होंने इसकी खोज की थी। ठीक है, गोल्जी बॉडी का अगर मैं बात करूं आपका क्या होता है, ये आपके थैक लाइक थैले लाइक स्ट्रक्चर होते हैं और ये क्या करते हैं, जो आपकी बॉडी जो सेल्स के अंदर आपकी कुछ प्रोटीन का फॉर्मेशन हुआ है आपका, ठीक है, उन्हें क्या करते हैं, उन्हें बैग में पैक करके आपका क्या करते हैं, दूसरे सेल्स में पहुंचाते हैं। इसीलिए हम लोग गोल्जी बॉय को क्या बोलते हैं हमारा, और ये निगरानी भी करते हैं कि आपकी जो हानिकारक वगैरह कुछ भी आपके जो प्रोडक्ट हैं आपके जो है वो आपके सेल्स के अंदर ना पहुंचे। इसीलिए हम लोग बोलते हैं ना ट्रैफिक ऑफ पुलिस, सेल्स का जो ट्रैफिक पुलिस होता है आपका, traffic police of cells, traffic police of cells, यानी कि सेल्स का जो ट्रैफिक पुलिस है वो किसे बोलते हैं हम, जो हमारा होता है गोल्जी कॉय। मैं आपको बता दूं आपका जो जब विभाजन होता है उसमें आपकी एक खांच बनती है, यानी कि डिवीजन के काम में भी आपका कौन, गोल्जी कॉय जो होता है इंपॉर्टेंट होता है। और मैं बता दूं आपका जो एक्रोसोम होता है, स्पर्म में आप जब स्ट्रक्चर पढ़ेंगे आप तो ऊपर उसमें एक स्ट्रक्चर पाया जाता है जिसे एक्रोसोम बोलते हैं, उसका फॉर्मेशन भी आपका जो गोल्जी कॉय होता है हमारा वो करता है। तो यानी कि गोल्जी कॉय की खोज किसने की थी आपकी, जो कैमिलो गोल्जी थी उसने, उन्होंने। और क्या होता है गोल्जी कॉय का मैंने आपको काम बताया, ये आपकी जो प्रोटीन सिंथेसिस होती है आपकी सेल के अंदर, उन्हें बैग थैली में पैक करके आप क्या करते हैं, ट्रांसपोर्ट का काम करते हैं। इसीलिए इसे आप traffic of traffic police of cells भी कहते हो, किसको, लाइसोसोम को। अब हम नेक्स्ट जो आपका ऑर्गेनेल रहेगा वो पढ़ेंगे हम। नेक्स्ट जो है आपका रहता है वैक्यूल। वैक्यूल जिसे हम क्या बोलते हैं, रसधानी, रसधानी, ठीक है। तो क्या होता है वैक्यूल जो होता है, मैं आपको बता दूं एक चीज मैंने आपको अभी आपको बताई थी, तारक का है, सेंट्रोसोम किसमें था, एनिमल में था, और किसमें नहीं था, प्लांट में नहीं था। अब मैं बात करूंगी वैक्यूल जो है आपकी, ये प्लांट में प्रेजेंट रहती है, प्लांट में पाई जाती है। और मैं बता दूं ये एनिमल में एब्सेंट होती है। एनिमल जो सेल्स होती है आपकी उनमें क्या होएगा, उनमें एब्सेंट रहती है। क्वेश्चन पूछा जाता है आपका। और एक बात बता दूं मैं, प्लांट में जो आपकी जो वैक्यूल होती हैं ये आपका एक बड़े बड़े खाली स्ट्रक्चर होते हैं, ऐसे pouch like bag like structure होते हैं, ठीक है। तो इनमें क्या बोलते हैं, प्लांट की जो आप कोशिका पढ़ोगे उसमें आपकी जो खाली जगह होगी इसे वैक्यूल कहते हैं, लेकिन उसे एक बायोलॉजिकल टर्म दिया गया है जिसे हम बोलते हैं रसधानी।
रसधानी तो बोलते ही हैं ऐसे, लेकिन इंग्लिश में मैं आपको बता दूं, प्लांट में जो आपकी रसधानी वैक्यूल होगी उसको टोनोप्लास्ट बोलते हो आप। क्या बोलते हो? टोनोप्लास्ट। तो ये क्वेश्चन बनता है कि आपकी जो प्लांट में जो वैक्यूल होती है उसका नाम क्या होता है, तो उसे टोनोप्लास्ट भी कहते हैं। तो मैंने आपको बताया है एनिमल सेल में कैसी है, एब्सेंट रहती है आपकी। और क्या होता है हमारा वैक्यूल की अगर हम बात करें तो वैक्यूल में अगर मैंने आपको बताया एनिमल सेल में क्या है, एब्सेंट है आपकी, और प्लांट में क्या होता है, टोनोप्लास्ट से कहते हैं हमारी। और मैं आपको इसका काम बता दूं, रसधानी का काम क्या होता है, प्लांट में कुछ आपके कलरफुल पिगमेंट होते हैं, उनका जो घुलनशील जो वो इसी में आपके जो वाटर होता है आपका, इसमें जो अंदर भरा रहता है उसे सेप बोलते हो आप, वैक्यूल सेप, रसधानी का जूस जिसे बोलते हैं हमारा। तो उसमें आपके जो घुलनशील आपके जो पिगमेंट होते हैं कलरफुल, वो उसी में आपके घुलते हैं। तो इनका काम क्या रहता है आपका, वाटर आपका एब्जॉर्ब करने का भी, स्टोर करने का भी काम आपका रहता है, आपका जो रसधानी होती है वो। अब हम नेक्स्ट जो बात करेंगे हमारा, नेक्स्ट की जो अगर हम बात करेंगे वो क्या होता है, हमने सेंट्रोसोम पढ़ा, वैक्यूल पढ़ा, माइटोकॉन्ड्रिया पढ़ा आपका, और गोल्जी बॉडी पढ़ ली, लाइसोसोम पढ़ ली आपका। एक मैं आपको बताऊंगी अभी आपका रहता है अंतःप्रद्रव्यी, अंतःप्रद्रव्यी जालिका, जिसे हम बोलते हैं एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम, एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम, ठीक है। मैं आपको बता दूं अंतःप्रद्रव्यी जो जालिका होती है वो आपकी प्रोटीन फॉर्मेशन में आपकी हेल्प करती है, आपके सेल्स में जो है, ये आपको बता दूं मैं दो तरीके से होती है। ये कितने प्रकार की होती है आपकी, दो प्रकार से होती है, क्योंकि कुछ आपकी जो ई आर होती है इन शॉर्ट फॉर्म में हम बोलते हैं ई आर, यानी कि एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम। ये आपकी दो तरीके से होती हैं, एक होती हैं एस ई आर और एक होती हैं R E R. S E R का मतलब, एस से मतलब होता है आपका स्मूथ, चिकनी आपकी प्रद्रव्यी जालिका, और एक होती है आपकी रफ, रफ आपकी प्रद्रव्यी जालिका या फिर रफ एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम। मैं आपको बता दूं स्मूथ, स्मूथ जो होते हैं इसमें क्या होता है, स्मूथ जो एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम होते हैं इसमें आपका जो राइबोसोम होते हैं वो कैसे हैं, वो नहीं पाए जाते। और अगर मैं रफ की बात करूं तो इसमें आपके जो राइबोसोम हैं वो कैसे रहते हैं, वो प्रेजेंट रहते हैं, ठीक है। तो क्वेश्चन पूछा जाता है कि एस ई आर में आपका क्या है, मतलब कौन सी ऐसी जो आपकी जो ई आर है जिसमें आपका राइबोसोम है जो प्रेजेंट रहता है। तो ये क्वेश्चन आपका रहता है आपका अंतःप्रद्रव्यी जालिका। ये तो हो गई बात इसकी। और मैं बता दूं जो आपका रफ जो आपका राइबोसोमल है इसमें क्या होगा, राइबोसोम पाए जाएंगे। तो आपको पता है राइबोसोम क्या होता है हमारा, राइबोसोम को, राइबोसोम में प्रोटीन का फॉर्मेशन होता है, प्रोटीन सिंथेसिस होती है। तो इसीलिए इसको हम लोग, इसमें क्या होगा आपका जो प्रोटीन सिंथेसिस है उसका इसमें फॉर्मेशन, प्रोटीन का फॉर्मेशन होता है आर ई आर में, यानी कि आपका प्रोटीन का सिंथेसिस किया जाता है राइबोसोम के द्वारा। तो ये हो गई बात आपकी जो अंतःप्रद्रव्यी जालिका थी उसकी। अब हम बात करेंगे जो हमारा नेक्स्ट जो ऑर्गेनेल रहेगा हमारा वो, अब हम बात करेंगे जो हमारा नेक्स्ट, नेक्स्ट की अगर हम बात करें, हमारे कितने नंबर हो गए थे आप डाल लीजिएगा। अब हम पढ़ेंगे जो आपका हरित लवक रहता है, हरित लवक, ठीक है, जिसे हम क्या बोलते हो आप, आप प्लास्टिक, सॉरी सिर्फ लवक, पहले हम लवक पढ़ेंगे, लवक जिसे हम क्या बोलते हैं, प्लास्टिड, क्या बोलते हैं, प्लास्टिड, ठीक है ना। ये क्या थे आपके जो वैज्ञानिक थे, कौन से थे आपके वैज्ञानिक, आपके एक शिम्पर थे, अब आपके कौन से थे, हैकल, ठीक है ना, शिम्पर और हैकल। अगर मैं बात करूं आपकी जो लवक रहती है हमारी वो, तो लवक में आपको पता है आपके कितने प्रकार के, तीन प्रकार के जो लवक होते हैं हमारे वो पाए जाते हैं। और मैं आपको बता दूं, पहले हम खोज और आपके जो नामकरण किया था, नामकरण, एक मिनट, नामकरण, खोज की अगर हम बात करें, खोज थे आपके जो हैकल थे हमारे वो थे, और जो नामकरण थे हमारे वो शिम्पर वैज्ञानिक थे, हैकल और आपके शिम्पर, शिम्पर, ठीक है ना, याद रखिएगा, पूछा जाता है, खोज पूछी जाती है या फिर नामकरण पूछा जाता है कि किसने किया था आपका। तो ये तो होगी लवक की बात। अब मैं आपको बता दूं लवक के जो प्रकार रहते हैं हमारे कितने रहते हैं, तीन प्रकार के हमारे लवक पाए जाते हैं। कितने प्रकार के, तीन प्रकार के। फर्स्ट अगर हम बात करेंगे, एक तो होता है आपका वर्णी लवक, वर्णी लवक, ठीक है। दूसरा रहता है हमारा, कौन सा रहता है हमारा, अवर्णी लवक, अवर्णी लवक। तीसरा रहता है हमारा हरित लवक, हरित लवक। वर्णी की अगर हम बात करें, इसे हम बोलते हैं, इसे हम बोलते हैं क्रोमोप्लास्ट, क्रोमोप्लास्ट हो गया। ये आपका होता है ल्यूकोप्लास्ट, ल्यूकोप्लास्ट। और इसे हम क्या बोलते हैं, इसे हम बोलते हैं क्लोरोप्लास्ट, क्लोरोप्लास्ट। इंपॉर्टेंट रहता है आपका, तो मैं आपकी आपको थोड़ा थोड़ा समझाऊंगी। वर्णी लवक आपके जो क्रोमोसोम, जो क्रोमोप्लास्ट जो होते हैं वो कैसे होते हैं, ये आपके कलरफुल होते हैं, कलरफुल, ठीक है। और इनमें क्या होता है, आपके जो पत्तियां हो गई, आपके फूल हो गए, पत्तियां, फूल, ठीक है, कुछ फल भित्ति होती है हमारी, उनके जो कलर रंगीन होते हैं वो आपके किसके कारण होते हैं, जो आपके कलरफुल आपका होता है, कलरफुल इसमें रहता है, ये कलरफुल इसमें पिगमेंट पाए जाते हैं, ठीक है। अगर अवर्ली की बात करें, ल्यूको का मतलब ही होता है व्हाइट, तो यानी कि ये कैसे रहेंगे, ये आपके कलर लेस रहते हैं आपके, ठीक है, यानी कि इसमें कलर कैसा व्हाइट रहेगा। तो और ये वहां पे पाए जाएंगे जहां पे आपका जो जो भी भाग है आपका, उसमें आपकी जो जो सूर्य का जो प्रकाश है वो नहीं पहुंच पाता है, यानी कि सूर्य का प्रकाश जहां पे नहीं होता है, अनुपस्थित हो वहां पे, जैसे आपके हो गए भूमिगत तने हो गए, भूमिगत जड़ें हो गई आपकी, अंडरग्राउंड जो आपके स्टेम है, भूमिगत जड़ें तथा तने, ठीक है। तो ये हो गया आपका ल्यूकोप्लास्ट की बात। अब हम बात करेंगे हरित लवक की बात, क्लोरोप्लास्ट की। क्लोरोप्लास्ट को आपको मैं यहाँ पे लिखूंगी इसका। क्लोरोप्लास्ट आपको पता है इसमें आपका जो पिगमेंट होता है कौन सा पाया जाता है, क्लोरोफिल जो आपका पिगमेंट होता है वो पाया जाता है, ठीक है, जिसके कारण इसका जो हरा रंग होता है कैसा होता है, ग्रीन होता है। किसके कारण, क्लोरोप्लास्ट में आपका जो पिगमेंट होता है हमारा वो क्लोरोफिल पाया जाता है। और आपको पता है ये आपका जो जो फोटोसिंथेसिस है उसमें सहायक होता है। मैं यहां लिखूंगी किसमें, फोटोसिंथेसिस में आपका क्या होता है, सहायक होता है हरित लवक। क्या होता है, प्रोटो फोटोसिंथेसिस में, प्रकाश संश्लेषण में सहायक होता है आपका, जिससे क्या होता है आपका जो खाना बनता है, यानी कि भोजन का फॉर्मेशन होता है आपका, ठीक है, सहायक होता है। तो क्या होता है हरित लवक में आपको बता दूं, इसमें क्वेश्चन पूछे जाते हैं, जैसे आपको जो कोशिका का जो पावर हाउस है उसे किसे कहते हैं आपका, ठीक है। ऐसे ही हमारा इसमें भी हरित लवक में पूछा जाता है कि जो पादप जो आपकी पादप कोशिका में जो कोशिका का जो रसोई घर है या किचन है, पादप कोशिका का रसोई घर यानी kitchen kitchen of plant cell, आपका रसोई घर किसे कहते हो आप, किचन ऑफ प्लांट सेल्स। तो क्या होता है आपका जो हरित लवक होता है वो हरित लवक किसे कहते हैं हम, हरित लवक को कहते हैं। आपका जो हरित लवक का क्या काम है, आपका प्रकाश संश्लेषण के द्वारा आपका जो फॉर्मेशन करता है आपका खाने का, और जिससे आपका क्या होता है, इसे हम लोग क्या बोलते हैं आपका जो हमारा इसे बोल, और इसके द्वारा इसका क्या होता है, इसे हम पादप कोशिका का रसोई घर भी कहते हैं। तो ये बात होगी आपके जो प्लास्टिड थे, लवक थे, उसकी बात मैंने आपको बताई। खोज किसने की आपकी, और आपके जो शब्द दिया था वो किसने दिया था, नामकरण किसने किया। तो ये बात होगी हमारी जो लवक थी उनकी। और हरित लवक आपको पता है सभी आपके जो ग्रीन भाग होते हैं उनमें पाए जाते हैं, प्लांट के जो हरे भाग होंगे उनमें। अब हम बात करेंगे हमारा इंपॉर्टेंट है, सारे इंपॉर्टेंट रहते हैं। अब हम बात करेंगे जो हमारा है न्यूक्लियस, केंद्रक जिसे बोलते हो आप। अब हम बात करेंगे जो हमारा है केंद्रक। एक मिनट रुकिए आप, मैं थोड़ा सा मार्कर चेंज करती हूँ।
केंद्रक, ठीक है। केंद्रक की अगर मैं बात करूं तो सबसे पहले जो खोज थी आपकी केंद्रक की, वो किसने की थी? आपके जो रॉबर्ट जो ब्राउन थे, वो रॉबर्ट ब्राउन ने खोज की थी आपकी, जो न्यूक्लियस था हमारा उसकी खोज की थी किसने? रॉबर्ट ब्राउन ने। अब मैं आपको बता दूं, सबसे पहले हम इसका स्ट्रक्चर बताऊंगी, तो मैं आपको बता दूं जो आपका न्यूक्लियस रहता है हमारा, उसमें आपकी मैं बता दूं आपका ये तो एक और भाग रहता है आपका, ठीक है। तो ये तो आपका न्यूक्लियर मेम्ब्रेन होती है, न्यूक्लियर मेम्ब्रेन यानी कि जो कोश जो आपका केंद्रक है उसके बाहर जो मेम्ब्रेन पाई जाए उसे न्यूक्लियर मेम्ब्रेन कहते हैं, यानी कि कोशिका झिल्ली, सॉरी केंद्रक झिल्ली इसे बोलते हैं हमारा। और इसके अंदर आपका पता है न्यूक्लियोप्लाज्म भरा रहेगा, न्यूक्लियोप्लाज्म, ठीक है। और इसके अंदर एक गोल स्ट्रक्चर, बॉल लाइक स्ट्रक्चर होता है जिसे हम बोलते हैं न्यूक्लियोलस। किसे कहते हैं? न्यूक्लियोलस। और मैं आपको बता दूं इसके अंदर आपका बता, हमने बता दिया आपका जो पदार्थ भरे रहेगा लिक्विड जो आपका, उसे हम न्यूक्लियोप्लाज्म बोलेंगे, ठीक है। अब मैं आपको बताना चाहूँ थोड़ा थोड़ा आपको थोड़ा सा मैं बताऊंगी। और इसमें क्या रहता है, न्यूक्लियस में क्या रहता है, जो थ्रेड लाइक जो स्ट्रक्चर होते हैं हमारे, धागे नुमा जो स्ट्रक्चर होते हैं, थ्रेड लाइक स्ट्रक्चर जो होते हैं, उन्हें हम क्या बोलते हैं? क्रोमेटिन। क्या बोलते हैं हम? क्रोमेटिन। अब हम यहाँ जानेंगे थोड़ा सा, मैंने आपको बताया केंद्रक की जो खोज है वो आपकी किसने की आपका। अब मैं आपको बता दूं आपका इसमें मैंने बताया था अभी आपको थ्रेड लाइक जो स्ट्रक्चर पड़े रहते हैं इसमें धागे नुमा स्ट्रक्चर, उन्हें हम क्या बोलते हैं? थ्रेड लाइक जो स्ट्रक्चर होते हैं धागे नुमा, उन्हें हम बोलते हैं, उन्हें हम क्या बोलते हैं आपका जो रहता है हमारा, उन्हें हम बोलते हैं क्रोमेटिन, ठीक है। और मैं आपको बता दूं क्रोमेटिन क्या होता है, आगे क्या होता है आपका कंडेंस हो जाते हैं, आपस में चिपक जाते हैं और छोटे छोटे मोटे मोटे से स्ट्रक्चर बना लेते हैं जो आपका होता है आगे, जिन्हें हम बोलते हैं क्रोमोसोम कहते हो आप, क्रोमोसोम, ठीक है। और अगर मैं बात करूं आपका जो क्रोमेटिन रहता है वो आपका डीएनए और आपके जो हिस्टोन प्रोटीन जो होती है आपकी उससे बना होता है। क्रोमेटिन जो है हमारा वो डीएनए और आपका जो हिस्टोन प्रोटीन जो होती है हमारी डीएनए उससे मिलकर बना होता है। तो ये तो होगी आपकी बात क्रोमेटिन की, ठीक है। अगर मैं बात करूं आपका जो क्रोमोसोम है आपका, इसे हम उठाएंगे थोड़ा सा, तो क्रोमोसोम के अगर हम बारे में बात करेंगे थोड़ा सा, अब हम बात करेंगे थोड़ा सा जो क्रोमोसोम है उसके बारे में, यानी कि क्रोमोसोम जिसे हम क्या बोलते हो आप, क्रोमोसोम जिसे हम कहते हैं गुणसूत्र। क्या बोलते हैं हम, जिसे गुणसूत्र बोलते हैं, ठीक है। क्रोमोसोम की अगर मैं बात करूं, इसकी जो खोज है आपकी वो किसने की थी? अगर मैं खोज की बात करूं आपका और नामकरण की बात करूं, हमारा जो नामकरण जो दिया था हमारा, खोज की बात करूं तो हॉफमीस्टर एक वैज्ञानिक थे, हॉफमीस्टर, ठीक है, उन्होंने क्रोमोसोम की खोज की थी। नामकरण की अगर हम बात करें तो आपके वाल्डेयर एक वैज्ञानिक थे, उन्होंने आपकी क्या की थी, इसकी खोज वो दिया था नाम। वाल्डेयर आपके जो वैज्ञानिक थे उन्होंने इसकी उसका नाम दिया था, ठीक है ना, याद रखिएगा इस चीज को। आपका किसने खोजा था इसे, खोज तो की थी हमारी किसने, आपके जो वैज्ञानिक थे हमारे, और आपका नाम जो था हमारा वो किसने दिया था, आपका वाल्डेयर वैज्ञानिक थे। अब मैं आपको थोड़ा सा एक्सप्लेन करूंगी फिगर के द्वारा, आप समझिएगा इसे, ठीक है। इनमें जो आपके जो स्ट्रक्चर दिखते हैं ये, ये आपके क्या होते हैं, ये आपके, इनको हम क्रोमेटिड बोलते हो, ये हमारे क्रोमेटिड से मिलकर बने होते हैं। और बीच में इन दोनों जो ये आपकी अर्ध क्रोमेटिड, एक ये क्रोमेटिड आपकी एक लंबी रहती है और ये, ये आपके आधे आधे क्रोमेटिड होते हैं, इसीलिए इन्हें हाफ क्रोमेटिड बोलते हो। और ये दोनों जो हाफ क्रोमेटिड है हमारे, वो बीच में सेंट्रोमियर द्वारा जुड़े रहते हैं, सेंट्रोमियर द्वारा, ये आपका इंपॉर्टेंट रहता है आपका सेंट्रोमियर द्वारा दोनों जो आपकी आर्म्स हैं, भुजाएं हैं, वो किससे जुड़ी रहती हैं, सेंट्रोमियर के द्वारा। और मैं आपको बता दूं जो क्रोमेटिड के जो आप ये सिरे होते हैं एंड के, इन्हें हम बोलते हैं टीलोमर। क्या बोलते हो, टीलोमर। तो ये आपका क्रोमोसोम का एक स्ट्रक्चर है आपका। मैं आपको बता दूं क्रोमोसोम अगर आप मेटाफेज और एनाफेज में बहुत ही आसानी से देख सकते हैं आपके मेटाफेज प्लस एनाफेज जो आपकी सेल डिवीजन में जो आपकी अवस्थाएं होती हैं उनमें आसानी से देखा जा सकता है क्रोमोसोम को, मेटाफेज प्लस एनाफेज। तो क्रोमोसोम की अगर मैं बात करूं इसे थोड़ा सा और हम जानें, क्रोमोसोम की अगर हम बात करें आपका, तो आपको पता है जो ह्यूमन है हमारा मानव है, उसमें जो क्रोमोसोम की संख्या होती है वो हमारी कितनी होती है आपकी, आप सभी को पता होगा हमारा कितना, तेईस जोड़ी रहती है। और मैं आपको बता दूं जो आपका जो क्रोमोसोम का जो तेईस जोड़ी है उनमें दो तरीके से क्रोमोसोम होते हैं, एक आपके होते हैं ऑटोसोम, एक आपके रहते हैं ऑटोसोम्स, और एक होते हैं हमारे लिंग गुणसूत्र, या फिर इन्हें हम बोलते हैं लिंग गुणसूत्र, या इन्हें हम बोलते हैं हेट्रोसोम। क्या बोलते हैं, हेट्रोसोम।
सेक्स क्रोमोसोम या फिर हेट्रोसोम, और इन्हें हम बोलते हैं ऑटोसोम। तो अगर मैं आपको बता दूं ऑटोसोम जो रहते हैं हमारे वो कितने रहते हैं, बाईस जोड़ी, बाईस जोड़ी रहते हैं। और आपकी जो लिंग और आपकी जो लिंग गुणसूत्र की संख्या होती है वो आपको पता है एक पेयर रहते हैं, यानी कि दो। इससे क्या होता है, सेक्स का डिटर्मिनेशन किया जाता है, आपको लड़का है या लड़की, आपको जो लिंग गुणसूत्र होते हैं उन्हीं से पता चलता है। और ये आपके कितने होते हैं, आपके चवालीस। तो टोटल आपके कितने होते हैं, यानी कि नंबर में अगर हम बात करें तो 46 और पेयर की हम बात करें तो 23। अब मैं आपको बता दूं, आपको पता है जो लिंग, जो इनमें जो ऑटोसोम होते हैं वो तो सारे समान रहते हैं, लेकिन जो लिंग गुणसूत्र होते हैं आपके हेट्रोसोम जो होते हैं वो अलग-अलग होते हैं। अगर एक्स एक्स होता है आपका तो ये डिनोट करता है किसे, ये फीमेल को डिनोट करता है आपका, ये फीमेल क्रोमोसोम होते हैं। और अगर एक्स के साथ एक वाई क्रोमोसोम होता है, ये आपका किसको करते हैं, मेल को डिनोट करते हैं, ठीक है, डिनोट करते हैं। तो इससे आपको पता चलता है ये आपका बालक है और ये आपकी फीमेल है, यानी कि मेल और फीमेल। तो ये आपके तभी ये सेक्स डिटर्मिनेशन, इन्हें क्रोमोसोम भी बोलते हो आपके, ये सेक्स का डिटर्मिनेशन करते हैं। तो ये तो हो गई बात आपकी जो क्रोमोसोम थे हमारे वो। और आपको पता है आपका क्या रहता है, सभी में आपका क्या रहता है, इनकी संख्या जो मानव में उनके एक ही रहेगी आपकी, यानी कि इतनी ही होती है। चिंपैंजी की अगर हम बात कर लेते हैं, अगर चिंपैंजी की अगर आप बात करते हो तो उसमें कितने होते हैं, उसमें आपके चौबीस जोड़ी होते हैं, ठीक है, यानी कि आपके कितने होंगे, अड़तालीस रहते हैं, ठीक है। चिंपैंजी में कितने होंगे आपके, यानी कि आपके कितने रहेंगे हमारे चिंपैंजी में, चौबीस पेयर। और एक और रहता है मंकी, अगर पूछता है आपका मंकी, मंकी में अगर हम बात करें तो आपका इक्कीस पेयर, आपको पता है इक्कीस बोले तो संख्या में अगर होगा आपका तो बयालीस। तो ये आपके स्थिर रहते हैं, ठीक है ना। अब हम, मैंने आपको क्रोमोसोम बताया, अब मैं आपको बता दूं क्रोमोसोम, आपको पता है क्रोमोसोम में आपके क्या रहते हैं, जीन्स पाए जाते हैं। आपको पता है जो क्रोमोसोम की जो इकाई है, जो यूनिट है आपकी पता है वो जीन्स होती है हमारी, ठीक है। क्रोमोसोम किससे मिलके बने होते हैं आपके, अनेकों जो लाखों आपके जो जीन्स होते हैं वो क्रोमोसोम अलग अलग जीन से बने होते हैं। हर एक क्रोमोसोम होता है आपका वो अलग अलग जीन से मिलके बना होगा, लेकिन क्या होगा, और अलग अलग जीन जो होगा आपके अलग अलग लक्षणों की वंशागति भी करते हैं। यानी कि जो आपका क्रोमोसोम में आपको पता है क्या रहता है, जीन रहता है। और आपको पता है जीन किसके लिए होता है, जीन जो होता है हमारे एक पीढ़ी से जो आपके दूसरी पीढ़ी तक जो आपके वंशागत जो लक्षण होते हैं, हेरेडिटी जो कैरेक्टर होते हैं, वो आपके किसके द्वारा एक पीढ़ी से दूसरी में जाते हैं, जो हमारा जीन्स होता है उसके द्वारा आपके क्या एक पीढ़ी से दूसरी पीढ़ी में ट्रांसफर होते हैं। तो अगर हम बात करें जैसे सभी का होता है हमारा पावर हाउस, पावर हाउस किसे कहते हैं, आपकी सोसाइटल बैग किसे कहते हैं, हमारा ट्रैफिक पुलिस किसे कहते हैं, तो इसी तरीके से अगर मैं बात करूं हमारा जो क्रोमोसोम होता है उसे हम बोलते हैं carrier of heredity, carrier of heredity.
हेरेडिटी यानी कि वंशागति का वाहक किसे कहते हैं? वंशागति का वाहक कौन होता है आपका? क्रोमोसोम होता है, याद रखिएगा इस बात का। दूसरी अगर मैं बताऊं आपकी हेरेडिटी गाड़ी, क्वेश्चन पूछा जाता है वंशागति की गाड़ी किसे कहते हैं आपका, या हेरिडिटी व्हीकल, हेरिडिटी की गाड़ी इसे बोलते हो आप, गाड़ी किसे बोलते हैं हम, जो हमारा क्रोमोसोम है वो। और न्यूक्लियस को मैं आपको बता दूं मेन बहुत रहता है, मेन पूछा जाता है कि कोशिका का, कोशिका का जो ब्रेन होता है, यानी कि brain of cell, brain of question बनता है, ब्रेन ऑफ सेल्स कौन होता है आपका, तो उसको आप क्या जवाब देंगे? न्यूक्लियस होता है। ऐसे ही पूछा जाता है डायरेक्टर या फिर मैनेजर कौन होता है आपका सेल्स का, तो मैं आपको बता दूं आपको सेल्स का जो डायरेक्टर और मैनेजर होता है, डायरेक्टर और डायरेक्टर और मैनेजर ऑफ सेल्स, कोशिका का जो प्रबंधक है या फिर आपका जो डायरेक्टर है वो कौन होता है? न्यूक्लियस होता है। क्वेश्चन याद रखिएगा आपका न्यूक्लियस होता है। क्वेश्चन पूछा जाता है, क्वेश्चन पूछा जाता है न्यूक्लियस में आपका जो खोज है न्यूक्लियस की किसने की थी आपकी, न्यूक्लियस के अंदर क्या क्या पाया जाता है, न्यूक्लियोलस में आपका क्या रहता है आपका, या फिर ब्रेन ऑफ सेल्स यानी कि हाँ सेल्स का जो ब्रेन है वो किसे कहते हैं आपका, या फिर डायरेक्टर और मैनेजर, मैनेजर सेल्स का जो मैनेजर है डायरेक्टर है वो कौन कौन है आपका। तो ये बात हो गई आपकी किसकी, न्यूक्लियस की बात हो गई, केंद्रक की बात हो गई। और आपको पता है केंद्रक में क्या होता है, जो सेल डिवीजन होता है वो आपका केंद्रक के द्वारा होता है। उसमें मैंने आपको बताया जो क्रोमोसोम होंगे वो आपका क्या करते हैं, लक्षणों की जो आपकी वंशागति जो लक्षण होते हैं उनको एक पीढ़ी से दूसरी पीढ़ी में ट्रांसफर करने का काम भी कौन करता है, जो आपका क्रोमोसोम होता है वो। तो ये बात थी हमारी जो कोशिकांग थे हमारे, वहां तक मैंने आपको हर एक को पढ़ाया है आपका, मैंने आपको सब पढ़ा दिया था आपका क्या क्या हमने पढ़ लिया आपको मैंने बताया था। अभी अभी हम लोग ने पढ़ा था सबसे पहले आपका, अगर मैं बात करूं सेल वॉल हो गई, सेल मेम्ब्रेन हो गई आपकी, माइटोकॉन्ड्रिया, क्लोरोप्लास्ट, क्रोमोप्लास्ट, ल्यूकोप्लास्ट यानी प्लास्टिड आपके, वैक्यूल्स हो गई, लाइसोसोम हो गया आपका, और आपके सेंट्रोसोम हो गए हमारे, और क्या था हमारा, और मैंने आपको न्यूक्लियस पढ़ाया हमारा, वो सब हम लोग ने पढ़ लिया। एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम हो गया हमारा, और राइबोसोम अगर मैं बात करूं आपकी, राइबोसोम इंपॉर्टेंट रहता है आपका, राइबोसोम क्या रहता है हमारा, राइबोसोम, ठीक है। तो आपको पता है सेल्स में सबसे मेन मेन जो रहता है आपका राइबोसोम में आपको पता है protein site of protein, protein site of cells यानी कि प्रोटीन स्थल कहाँ है कोशिका में अगर पूछा जाता है तो वो क्या होता है आपका जो राइबोसोम होता है हमारा वो। और मैं आपको बता दूं राइबोसोम जो रहता है हमारा, राइबोसोम की जो खोज थी हमारी वो मैं आपको बता दूं, जो हमारे पहला जो वैज्ञानिक थे उन्होंने तो उसमें की थी हमारे, हमारी जो रहती है आपकी, एक मिनट रुकिए आप, क्या था आपका? राइबोसोम, ठीक है। फोन आ रहा है किसी के बार बार। राइबोसोम की अगर मैं बात करूं आपके, तो क्या था आपका, जो पैलाडे वैज्ञानिक थे हमारे, पैलाडे, उन्होंने क्या किया था, उन्होंने तो एनिमल में देखा था, आपके एनिमल में उन्होंने देखा था, ठीक है। और अगर मैं बात करूं जो जंतु में थे हमारे, वो थे हमारे रॉबिन्सन एवं ब्राउन, यस, रॉबिन्सन एवं एवं ब्राउन जो वैज्ञानिक थे, उन्होंने किसमें की थी आपकी, जो पादप में थे उन्होंने उसमें की थी, ठीक है, पादप में। अब मैं आपको बता दूं राइबोसोम जो होते हैं हमारे वो दो तरीके से होते हैं, दो प्रकार के, सत्तर एस राइबोसोम और आपका अस्सी एस जो राइबोसोम होता है हमारा वो, यानी कि दो तरीके से होते हैं, सत्तर एस राइबोसोम और आपका रहता है अस्सी एस जो राइबोसोम होता है वो, जो आपको मैंने शुरू में पढ़ाई थी प्रोकैरियोटिक वगैरह, जो प्रोकैरियोटिक और जो यूकैरियोट सेल्स थी हमारी, प्रोकैरियोटिक में अगर मैं बात बताऊं आपका सत्तर एस को जो राइबोसोम होगा हमारा और अस्सी एस राइबोसोम जो हमारा होगा, जो हायर प्लांट वगैरह हैं उनमें आपके कैसे होते हैं, अस्सी एस भी होते हैं और सत्तर एस भी होते हैं, लेकिन प्रोकैरियोट में आपका कैसा सत्तर एस राइबोसोम होगा। तो ये आपकी राइबोसोम की बात कही। और मैं आपको बता दूं राइबोसोम में क्या होता है, मेन आपका रहता है राइबोसोम में आपके प्रोटीन का फॉर्मेशन होता है, यानी कि प्रोटीन साइट ऑफ सेल्स, यानी कि या फिर बोल सकते हैं हम प्रोटीन प्रोडक्शन, सेल्स का प्रोटीन प्रोडक्शन किसे कहते हैं, यानी कि प्रोटीन प्रोडक्शन ऑफ सेल्स किसे कहते हैं, यानी कि प्रोटीन का उत्पादन, ठीक है, या फिर कोशिका में, कोशिका में प्रोटीन स्थल, यानी कि प्रोटीन साइट ऑफ सेल्स या फिर protein production of cells, protein स्थल। तो इन दोनों का जवाब का क्या रहेगा आपका, जो राइबोसोम रहता है हमारा वो। क्वेश्चन पूछा जाता है प्रोटीन स्थल किसे कहते हैं, राइबोसोम को, ठीक है। प्रोटीन का उत्पादन कहाँ होता है, राइबोसोम को आपका। तो ये सब क्या होता है आपका, ये आपका राइबोसोम रहा, ठीक है। इसमें भी आपकी कुछ और यूनिट होती है हमारी, ये दो सब यूनिट से मिलकर बना होता है, ये भी आपका दो सब यूनिट में बना हुआ होता है, तो इसे हम अब बाद में जानेंगे। लेकिन आपको मैं जितने भी क्वेश्चन बनते हैं आपका यही क्वेश्चन बनता है आपका, सत्तर एस राइबोसोम है वो हमारा किसमें होगा, अस्सी एस जो राइबोसोम है वो हमारा किसमें होगा। तो ये चीज होगी आपकी राइबोसोम तक की। अब हम मैं आपको बताऊंगी कुछ हमारे आपका जो पहले के जो एनिमल थे उनका हमारा जगत, आपके जो किंगडम वगैरह थे, फाइलम वगैरह थे, उनके बारे में हम पढ़ेंगे। आपके जो प्लांट जगत था, आपका प्लांट किंगडम जो था हमारा वो किसने शुरू किया था, एनिमल किंगडम था जो हमारा वो हमारा किसने शुरू किया था। आज की वीडियो में इतना ही। अब हम जानेंगे कल आपको जो वीडियो आएगी कल, जिसमें हम आपके जो आपके जो क्लासिफिकेशन है उसे बताएंगे हम, और मैं पूरी कोशिश करूंगी आपका कोई भी क्वेश्चन छूट ना पाए। तो तब तक के लिए ख्याल रखिए। Thank you.